मुझसे ज़रूर प्यार हो जाएगा।
अजी प्यार व्यार कैसा? शेर।
शेर? कहाँ?
नलिनी जयवंत का जन्म 18 फरवरी 1926 को बॉम्बे में हुआ था। उनका फिल्मी सफर बेहद दिलचस्प रहा। वह अपने बचपन से ही अभिनय में रुचि रखती थीं और उन्होंने बहुत ही छोटी उम्र में फिल्मों में कदम रखा। नलिनी जयवंत मशहूर अदाकारा शोभना समर्थ की कजिन थीं, जो नूतन की मां थीं। इस रिश्ते के कारण नलिनी का बचपन से ही फिल्मी दुनिया से गहरा संबंध रहा। नलिनी जयवंत ने अपने करियर की शुरुआत 1941 में फिल्म राधिका से की, जब वह मात्र 14 साल की थीं। लेकिन उन्हें असली पहचान 1948 में आई फिल्म अनोखा प्यार प्यार से मिली। इसके बाद उन्होंने कई सफल फिल्मों में काम किया, जैसे संग्राम, शिकस्त मुनीमजी और काला पानी। नलिनी जयवंत का करियर उस दौर में ऊंचाइयों पर था जब मधुबाला, नरगिस और मीना कुमारी जैसी अभिनेत्रियां भी फिल्म इंडस्ट्री में सक्रिय थीं। इसके बावजूद नलिनी ने अपनी एक अलग पहचान बनाई। नलिनी जयवंत की अभिनय शैली बेहद स्वाभाविक थी। उन्होंने न सिर्फ रोमांटिक भूमिकाओं में बल्कि गंभीर और चुनौतीपूर्ण किरदारों में भी अपनी पहचान बनाई। उनके अभिनय में एक सहजता और सादगी थी जो दर्शकों को बेहद पसंद आई। उनके संवाद अदायगी और एक्सप्रेशन इतने प्रभावशाली होते थे कि वह दर्शकों को अपने किरदारों के साथ जोड़ने में कामयाब रहती थीं। नलिनी जयवंत ने अपने करियर में कई बड़े सितारों के साथ काम किया, जिनमें अशोक कुमार, देव आनंद, दिलीप कुमार और राज कपूर जैसे अभिनेता शामिल थे। विशेष रूप से अशोक कुमार के साथ उनकी जोड़ी को दर्शकों ने खूब सराहा। फिल्म शिकस्त और संग्राम में उनकी जोड़ी को दर्शकों का भरपूर प्यार मिला। उन्होंने अभिनेता प्रभु दयाल से विवाह किया। नलिनी एक बेहद निजी जीवन जीने वाली शख्सियत थीं।